Question number four statement is express each limit in terms of e. हमें इस लिमिट को in terms of e express करना है। ज़रा रिकॉल कीजिए, हमने दो ऐसे फार्मूलाज डिस्कस किए जिनमें लिमिट को in terms of e express किया जाता है। याद कीजिए। जी, फर्स्ट फार्मूला ये है और दूसरा फार्मूला इसी की डिडक्शन है। आप ये फार्मूलाज ज़रूर याद करें, लेकिन असल बात इनका कॉन्सेप्ट है जो आपको समझना चाहिए, क्योंकि कॉन्सेप्ट ही असल चीज़ है जो आपको फार्मूला अप्लाई करने में मदद देगा। मैंने अपनी एक क्लास में एक स्टूडेंट से पूछा, बेटा sine square 45 plus cos square 45 किसके इक्वल होगा? वो सोच में पड़ गया, शायद कैलकुलेशंस करना शुरू हो गया। मैंने उसे कहा, बेटा ये वन के इक्वल होगा। वो कहता है, sir sine square theta plus cos square theta is equal to one होता है, ये कहां से वन हो गया? आपने तो पूछा है sine square 45 plus cos square 45, ये कैसे वन है? मैंने उसे कहा, बेटा आपने फार्मूला रट्टा मार लिया लेकिन इसके कंसेप्ट को नहीं समझा। फार्मूला का कंसेप्ट है कि अगर साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर ऐड हो रहे हों और दोनों के पास एंगल सिमिलर हो, सेम हो, तो आंसर वन होगा। चाहे वो sine square 2000 plus cos square 2000 हो, आंसर वन होगा। अब आइए अपने इन फार्मूलाज की तरफ। हमने इनकी बेसिक फिलॉसफी पहले भी डिस्कस की, अब उसी फिलॉसफी को रिफ्रेश करते हैं। इन दोनों फार्मूलाज की बेसिक फिलॉसफी बिल्कुल सिमिलर है, दोनों का कंसेप्ट एक जैसा है। क्या है कंसेप्ट? यहां पर वन, ये दोनों क्वांटिटीज एक दूसरे का रेसिप्रोकल, और यहां जो भी लिमिट हो, लिमिट अप्लाई होने से ये क्वांटिटी अप्रोच करे जीरो को और ये क्वांटिटी अप्रोच करे इंफिनिटी को, आंसर ई होगा। यही कंसेप्ट ऊपर वाले फार्मूला में अप्लाई हो रहा है। दिस इज वन, ये दो क्वांटिटीज एक दूसरे का रेसिप्रोकल, यहां जो भी लिमिट हो, लिमिट अप्लाई होने से ये क्वांटिटी अप्रोच करे जीरो को और ये क्वांटिटी अप्रोच करे इंफिनिटी को, आंसर ई होगा। अब जरा आइए अपने प्रॉब्लम की तरफ। यहां देखते हैं कि क्या ये कंसेप्ट फॉलो कर सकते हैं हम। यहां वन है, ओके, ये हमारे पास है one over n. One over n का रेसिप्रोकल क्या होगा? जी बिल्कुल, एन। अब एन तो मौजूद है लेकिन उसके साथ ये टू दिया हुआ है, हमें इस टू को किसी तरह यहां से हटाना है। क्या हम ऐसा कर सकते हैं?
जी बिल्कुल, हम इस तरह कर सकते हैं। मैथमेटिक्स में अगर इस तरह लिखा हो a raise to the power two b तो हम इसे लिख सकते हैं a square whole power b लिख सकते हैं? जी बिल्कुल, पावर्स आपस में मल्टीप्लाई होती हैं, हम इस तरह लिख सकते हैं। सो, हम इस लिमिट को कुछ इस तरह से लिखेंगे। हमने इस टू को एक ब्रैकेट यूज करके बाहर लिखा। अब ये लिमिट अप्लाई होगी ब्रैकेट के अंदर। अब आइडियली स्पीकिंग ये हमारा फॉर्मूला है, this is equal to E, square apply होगा ई पर, final answer is E square. आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट पार्ट की तरफ। अगेन हमें एक्सप्रेस करना है इस लिमिट को इन टर्म्स ऑफ ई। देखिए आपके फॉर्मूला की बेसिक फिलॉसफी क्या फुलफिल हो रही है। यहां पर वन, ये है वन ओवर एन, इसका रेसिप्रोकल एन। अब पावर में एन मौजूद है लेकिन साथ वन बाय टू भी गिवन है, तो क्या करें? जी बिल्कुल, लास्ट प्रॉब्लम की तरह वन बाय टू को एक ब्रैकेट यूज करके बाहर पावर के तौर पर लिखेंगे, कुछ इस तरह से। अब दोबारा से एक दफा देखिए, ये वन, ये दोनों क्वांटिटीज एक दूसरे का रेसिप्रोकल। अब ये लिमिट इस पर अप्लाई कीजिए, ये जो ब्रैकेट के अंदर क्वांटिटी है वन ओवर एन, ये अप्रोच करेगी जीरो को, और ये क्वांटिटी अप्रोच कर रही है इन्फिनिटी को, यानी हमारी कंडीशंस पूरी हो गई। इस पर लिमिट अप्लाई होने से आंसर ई मिलेगा। हमने लिमिट अप्लाई की, ब्रैकेट के अंदर इस फार्मूला की रू से हमें आंसर मिलेगा ई, ब्रैकेट से बाहर पावर है one by two. Final answer is e to the power of one over two. Next part again हम देखेंगे अपनी बेसिक कंडीशंस, बेसिक फिलॉसफी। ये वन, यहां पर अब हमें गिवन है minus one over n. Minus one over n का रेसिप्रोकल क्या होगा? जी बिल्कुल, माइनस एन। अब यहां पर एन गिवन है, हमें माइनस एन रिक्वायर्ड है। माइनस एन हम बना सकते हैं? जी, वही लॉजिक यूज करेंगे कुछ इस तरह से कि अगर आपके पास लिखा हो a to the power of n और हमें चाहिए हो माइनस एन, तो हम इसे लिखेंगे minus n whole power minus one.
चूँकि पावर्स आपस में मल्टीप्लाई होंगी, हमें अगेन सिंप्लीफिकेशन के बाद a to the power of n ही मिलेगा। लेकिन हम इस तरह करते हुए अपना मकसद हासिल कर लेंगे। यानी हम पावर बनाएँगे माइनस एन और होल पावर हम लिखेंगे स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर माइनस वन, कुछ इस तरह से। अब जरा देखिए, वन ओवर माइनस एन का रेसिप्रोकल माइनस एन, ये दो क्वांटिटीज एक दूसरे का रेसिप्रोकल बन गई, यहाँ पर वन मौजूद। ये लिमिट अप्लाई होने से ये क्वांटिटी अप्रोच करेगी ज़ीरो को और ये क्वांटिटी अप्रोच करेगी इन्फिनिटी को। इन्फिनिटी हो या माइनस इन्फिनिटी, दोनों सूरतों में ये फॉर्मूला इसी तरह से अप्लाई होगा। ये हमने लिमिट अप्लाई की, ब्रैकेट के अंदर हमें मिलेगा e और स्क्वायर ब्रैकेट पर पावर थी minus one, e power minus one, that is equal to one over e.